एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री जी का एग्जाम्पल है और दूसरे तरफ अपने संस्कृति को अपहास करने वाले ये लोग हैं। जनता ठीक समय में ठीक तरीके के जवाब देंगे।
नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। 22 जनवरी को राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है और इसको लेकर बिहार ही नहीं बल्कि पूरे देश की सियासत काफी गरमाई हुई है। एक तरफ जहां बीजेपी राम मंदिर को लेकर जोरों शोरों से तैयारियां कर रही है, वहीं दूसरी तरफ indi gathbandhan की तरफ से लगातार राम मंदिर और सनातन धर्म को लेकर विवादित बयानबाजियां की जा रही, जिसको लेकर indi gathbandhan के नेता भाजपा के निशाने पर भी हैं। इसी क्रम में आपको बता दें कि राष्ट्रीय युवा दिवस के मौके पर भाजपा युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और साउथ bangalore के सांसद तेजस्वी सूर्या आज बिहार पहुंचे हैं। राम मंदिर को लेकर उन्होंने कई सारी बड़ी बातें कही है। इसके साथ ही उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से 11 दिवसीय व्रत रखेंगे। हालांकि इस बात की जानकारी खुद नरेंद्र मोदी ने भी एक्स के जरिए पोस्ट करके दी है। इतना ही नहीं, नरेंद्र मोदी ने एक ऑडियो क्लिप भी शेयर किया है। साथ ही आपको बता दें कि तेजस्वी सूर्या ने विपक्ष की तरफ से की जा रही बयानबाजियों को लेकर कहा है कि एक तरफ हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राम मंदिर को लेकर व्रत रख रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ ये लोग हैं इस तरह की बयानबाजियां कर रहे हैं। जनता सब देख रही है और आने वाले समय में जनता इसका जवाब देकर रहेगी। तो एक बार आपको सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं भाजपा युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या।
जिन लोग सुप्रीम कोर्ट में प्रभु श्री राम के खिलाफ और प्रभु श्री राम काल्पनिक के इस प्रकार के एफिडेविट जिस लोग ने डाले थे, उनसे इससे ज़्यादा अपेक्षा हम कुछ नहीं कर सकते हैं। इन लोगों के डीएनए में ही भारत के खिलाफ, सनातन के खिलाफ काम करने का, वार्तालाप करने का काम उनके डीएनए में स्थापित हो चुका है। कई सालों से हम देखते आए हैं। इनसे हम कुछ डिफरेंस या कुछ फ़र्क इनसे हम एक्सपेक्ट नहीं कर पाते हैं। आज से माननीय प्रधानमंत्री जी व्रत भी शुरू किए हैं प्राण प्रतिष्ठा से पहले। एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री जी का एग्जाम्पल है और दूसरे तरफ अपने संस्कृति को अपहास करने वाले ये लोग हैं। जनता सब देख रही है।
बिहार के शिक्षा
देखिए, इनका बयान हो या घमंडिया गठबंधन के दूसरे नेताओं का बयान हो, जनता सब जानती है, जनता सब देख रही है और इन सभी इनके बयानों के बारे में, इनके पोजीशंस के बारे में जनता ठीक समय में ठीक तरीके के जवाब देंगे।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा है तेजस्वी सूर्या ने। साथ ही आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आज सुबह एक पोस्ट के माध्यम से इस बात की जानकारी दी कि अब जब तक राम मंदिर का उद्घाटन नहीं हो जाता तब तक वह व्रत रखेंगे, यानी कि 11 दिनों तक अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का व्रत रहेगा। तो एक बार आप खुद सुनिए कि इस ऑडियो क्लिप में क्या कुछ कह रहे हैं नरेंद्र मोदी।
विशेष अनुष्ठान आरंभ कर रहा हूँ। इस पवित्र अवसर पर मैं परमात्मा के श्री चरणों में प्रार्थना करता हूँ, ऋषियों, मुनियों, तपस्वियों का पुण्य स्मरण करता हूँ और जनता जनार्दन जो ईश्वर का रूप है, उनसे प्रार्थना करता हूँ कि आप मुझे आशीर्वाद दें ताकि मन से, वचन से, कर्म से मेरी तरफ से कोई कमी ना रहे। साथियों, मेरा ये सौभाग्य है कि 11 दिन के अपने अनुष्ठान का आरंभ मैं नासिक धाम पंचवटी से कर रहा हूँ। पंचवटी वो पावन धरा है जहाँ प्रभु श्री राम ने काफी समय बिताया था और आज मेरे लिए एक सुखद संयोग ये भी है कि आज स्वामी विवेकानंद जी की जन्म जयंती है। ये स्वामी विवेकानंद जी ही तो थे जिन्होंने हजारों वर्षों से आक्रांतित भारत की आत्मा को झकझोरा था। आज वही आत्मविश्वास भव्य राम मंदिर के रूप में हमारी पहचान बनकर सबके सामने है। और सोने पर सुहागा देखिए, आज माता जीजाबाई जी की जन्म जयंती है। माता जीजाबाई जिन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज के रूप में एक महामानव को जन्म दिया था। आज हम अपने भारत को जिस अक्षुण्ण रूप में देख रहे हैं, इसमें माता जीजाबाई जी का बहुत बड़ा योगदान है। और साथियों, जब मैं माता जीजाबाई का पुण्य स्मरण कर रहा हूँ तो सहज रूप से मुझे अपनी माँ की याद आना बहुत स्वाभाविक है। मेरी माँ जीवन के अंत तक माला जपते हुए सीताराम का ही नाम बजा करती थी। साथियों, प्राण प्रतिष्ठा की मंगल घड़ी, चराचर सृष्टि का वो चैतन्य पल, आध्यात्मिक अनुभूति का वो अवसर, गर्भगृह में उस पल क्या कुछ नहीं होगा। साथियों, शरीर के रूप में तो मैं उस पवित्र पल का साक्षी बनूँगा ही, लेकिन मेरे मन में, मेरे हृदय के हर स्पंदन में 140 करोड़ भारतीय मेरे साथ होंगे। आप मेरे साथ होंगे, हर राम भक्त मेरे साथ होगा और वो चैतन्य पल हम सबकी साझी अनुभूति होगी। मैं अपने साथ राम मंदिर के लिए अपने जीवन को समर्पित करने वाले अनगिनत व्यक्तित्वों की प्रेरणा लेकर जाऊंगा। त्याग तपस्या की वो मूर्तियां, 500 साल का धैर्य, दीर्घ धैर्य का वो काल, अनगिनत त्याग और तपस्या की घटनाएं, दानियों की बलिदानियों की गाथाएं, कितने ही लोग हैं जिनके नाम तक कोई नहीं जानता, लेकिन जिनके जीवन का एकमात्र ध्येय रहा है भव्य राम मंदिर का निर्माण। ऐसे असंख्य लोगों की स्मृतियां मेरे साथ होगी। जब 140 करोड़ देशवासी उस पल में मन से मेरे साथ जुड़ जाएंगे और जब मैं आपकी ऊर्जा को साथ लेकर गर्भगृह में प्रवेश करूंगा तो मुझे भी एहसास होगा कि मैं अकेला नहीं, आप सब भी मेरे साथ हैं।
तो देखिए, राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है और इसको लेकर पूरे भारतवासियों के मन में काफी उत्साह भी देखने को मिल रहा है। इसको लेकर एक तरफ उत्साह का माहौल है तो वहीं दूसरी तरफ राजनीति भी अपने चरम पर है। और इसी के दरमियान अब तेजस्वी सूर्या बिहार पहुंचे हैं और उन्होंने राम मंदिर को लेकर कई सारी बड़ी बातें कही है, साथ ही इंडी गठबंधन के नेताओं को बड़ी चेतावनी भी दे दी है। बाकी आप राम मंदिर को लेकर क्या सोचते हैं, आपके अंदर कितना उत्साह है, आप अपने विचारों को कमेंट करके हमें बताएं और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।